Strategic Thinking सिर्फ समझदार या होशियार होने के बारे में नहीं है। यह उस बारे में हैं कि आप अपने ध्यान और संसाधनों को कैसे सुन्योजित और अनुशासित तरीके से आवंटित करते हैं। The Six Disciplines of Strategic Thinking, Leading Your Organization into the Future, द्वारा Michael D. Watkins और Fred Sanders की साथ प्रमुक सीखें। एक सिस्टम परिप्रेक्ष अपनाएं, Watkins रणनीतिक सोच में सिस्टम के परिप्रेक्ष को अपनाने के महत्व पर जोर देते हैं। इसका मतलब है कि यह समझना की संगठन के विभिन हिस्से एक दूसरे के साथ कैसे बातचीत करते हैं और एक दूसरे को कैसे प्रभावित करते हैं। यह व्यापक संदर्प को ध्यान में रखते हुए नेताओं को अधिक सूचित निरने लेने में मदद करता है। दो, मानसिक फुर्ती विक्सित करें। एक महत्वपूर्ण सबक मानसिक फुर्ती की आवशकता है। नेताओं को बदलते हालातों के अनुसार अपनी सोच और रणनीतियों को अनुकूलित करने की क्षमता विक्सित करनी चाहिए। यह लचीलापन उन्हें जटिल चुनोतियों को प्रभावी ढंग से नेविगेट करने और नए अवसरों को पकड़ने में सक्षम बनाता है। तीन, पैटर्न की पहचान करें। किताब में डेटा और व्यवहार में पैटर्न की पहचान करने के महत्व पर जोड दिया गया है। पैटर्न को पहचान कर नेता संभावित खत्रों और अवसरों का पूर्वानुमान लगा सकते हैं, जिससे अधिक सक्रिय निर्णय लेने की प्रक्रिया होती है। चार संग्रचित समस्यास माधान में शामिल हो। वाटकिन्स एक संग्रचित द्रिष्टिकोन से समस्यास माधान की सलाह देते हैं। इसमें जटिल मुद्दो को प्रबंधनिय घटकों में विभाजित करना, उन्हें व्यवस्थित रूप से विशलेशन करना और कारवाई योग्य समाधान विक्सित करना शामिल है। इससे निर्णय लेने में सपश्टता और प्रभावशीलता बढ़ती है। पाँच, राजनीतिक समझ विक्सित करें। संगठन के भीतर सत्ता और प्रभाव की गतिशीलता को समझना महत्वपूर्ण है। वाटकिन सिखाते हैं कि राजनीतिक समझ नेताओं को संगठनात्मक राजनीती को प्रभावी ढंग से नेविगेट करने, गट बंधन बनाने और अपनी पहलों के लिए समर्थन जुटाने में मदद करती है। छे भविश्य के लिए द्रिष्टिकोन तयार करें। एक प्रमुख अनुशासन भविश्य के लिए एक प्रेरग द्रिष्टी बनाने और उसे संप्रेशित करने की क्षमता है। नेताओं को अपने संगठन के लक्षों के साथ एक सपष्ट और प्रेरणादायक द्रिष्टी को सपष्ट करना चाहिए, जिससे उनकी टीमों को एक सामान्य उद्देश्य की दिशा में काम करने के लिए प्रेरित किया जा सके। साथ निरंतर सीखने और अनुकूलन का अभ्यास करें अंत में वाटकिन्स निरंतर सीखने के महत्व पर जोर देते हैं। नेताओं को प्रतिक्रिया के लिए खुले रहना चाहिए, नए ज्यान की तलाश करनी चाहिए और अपनी रणनीतियों को सफलताओं और असफलताओं से सीखे गए पाठों के आधार पर अनुकूलित करना चाहिए, जिससे व्रिध्धी और नवाचार की संस्कृती को प्रभावा मिल सके. The Six Disciplines of Strategic Thinking से ये शिक्षाएं नेताओं को उनकी रणनीतिक सोच क्षमताओं को बढ़ाने के लिए एक व्यापक धांचा प्रदान करती हैं, जिससे वे तेजी से बदलते वातावरण में अपने संगठनों को प्रभावी ढंग से नेत्रित्व कर सकते है झाल